हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे mango delight, mango delicious dessert recipe, जिसको बनाना है आसान, खाने में super delicious है। एक बार आपने इसे टेस्ट कर लिया ना तो आप नेक्स्ट टाइम बनाते ही रहेंगे, बनाते ही रहेंगे, क्योंकि बहुत ही इजी रेसिपी है। और आप वीडियो को एंड तक देखेंगे ना तभी पता चलेगा कि हमने कैसे बनाया है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने एक मैंगो लिया है, मैंगो को मैंने पहले से ही कट कर लिया है और साथ ही में थ्री टेबल स्पून शुगर और टू थर्ड कप मैंने यहाँ पर अमूल फ्रेश क्रीम ली है जो मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाती है। तो यहाँ पर हम फटाफट से delicious डिलाइट को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने ले लिया है जार और जार में सबसे पहले हम मैंगो के पीसेस डाल देंगे और साथ ही में शुगर डाल देंगे। अच्छा, कमेंट करके फटाफट से बताइए कि फ्रेंड्स आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हो, कौन सी कंट्री, कौन सी सिटी, प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरी रेसिपी को देखकर कमेंट करेंगे ना तो आपका तहे दिल से शुक्रिया फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हम फटाफट से इसे ब्लेंड कर सकते हैं। की क्वांटिटी को टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो शुगर की क्वांटिटी को डबल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। और फ्रेंड्स एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा, जब आप आम को चॉप करें ना तो इसमें बिल्कुल भी पानी का रेशा नहीं होना चाहिए। प्योर मैंगो प्यूरी है ये। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं परफेक्ट है ये। इसको मैं थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए बाहर निकाल लेती हूँ, बाउल में निकाल लेती हूँ और साथ ही में मैं इसमें क्रीम डाल देती हूँ। तो क्रीम को मैंने डाल दिया है और डालने के जस्ट बाद एक बार इसे ब्लेंड कर लेंगे और ब्लेंड करने से क्या होगा ना, ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी मैंगो में। समर सीज़न है और समर सीज़न में कभी-कभी क्या होता है, कोल्ड व्हिपिंग क्रीम मार्केट में अवेलेबल नहीं होती है, तो उस टाइम आप अमूल फ्रेश क्रीम का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और दोनों ही ना मिले ना तो घर की फ्रेश मलाई से भी इस डेजर्ट को आप बना सकते हैं, वो भी बहुत ही tasty लगेगा। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, बिल्कुल भी पानी का रेशा नहीं है इसमें। और साथ ही में यहाँ पर मैंने दो बाउल ले लिए हैं और टेन रुपीज़ वाला यहाँ पर मैरीगोल्ड के जो बिस्किट आते हैं ना, जो मार्केट में ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं, उसी से हम ये डिलाइट डेजर्ट बनाएंगे। जो रेसिपी है ना, समर सीज़न में घर में गेस्ट आने वाले हों, किटी पार्टी हो ना, तो फटाफट से पहले से ही इसे बनाकर रख सकते हैं। तो यहाँ पर अगेन हमने एक मैंगो लिया है, मैंगो को मैंने पहले से ही चॉप कर लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम थिक वाला यहाँ पर हम मैंगो प्यूरी डाल देंगे। इस तरह से डालेंगे ना तो ये फटाफट से जम जाएगा और इसे आप chilled सर्व करिएगा। तो यहाँ पर हम इसे डिप नहीं करेंगे, जैसे जैसे ये भीग जाएगा ना तो फटाफट से सेट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने बिस्किट की लेयर लगा दी है और लगाने के जस्ट बाद यहाँ पर जो हमने मैंगो के चंक्स है ना चॉप कर लिए हैं वो डाल देंगे। पहले से ही मैंने मैंगो को चॉप कर लिया था। तो फटाफट से मिड से यहाँ पर हमें मैंगो की लेयर लगानी है। तो इस तरह से आप लेयर लगाने के जस्ट बाद क्या करिएगा, ये मैंगो प्यूरी है ना वो और डालेंगे टॉप से, इस तरह से डालकर सर्व करेंगे ना तो ये बहुत ही amazing recipe लगेगी और बहुत ही ईजी रेसिपी है, होममेड है। तो फटाफट से समर सीज़न जाने से पहले ट्राई कीजिएगा, नहीं तो बहुत पछताएंगे। तो फटाफट से हमने delicious डिलाइट डेजर्ट बना लिया है और आप देख सकते हैं मैंगो के चंक्स डाल दिए हैं और साथ ही में टॉप से इस तरह से हम इसे कवर कर देंगे। कवर करने के जस्ट बाद आप देख सकते हैं इसको हम स्पून की हेल्प से सेट कर देंगे। गार्निशिंग में यहाँ पर हमने जो मैंगो की थिक प्यूरी रखी थी ना, उसको इस तरह से सर्व करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं डॉट्स के रूप में इसे डाल रही हूँ और मैं इसे इस तरह से सर्व करूँगी कि बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे। तो मैंने यहाँ पर टूथपिक ले ली है, टूथपिक से इस तरह से फैला लीजिए कि हमारा जो डेजर्ट है वो खाने में और सर्व करने में बहुत ही अट्रैक्टिव लगे। तो बस इस तरह से रोल रोल घुमा लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने क्या किया है, टूथपिक से इसे सेट किया है। तो देखा आपने कितना आसान है घर पर ही मैंगो डिलाइट डेजर्ट बनाना। बहुत इजी रेसिपी है और ठंडा ठंडा इसे हम फ्रीज़र में रखकर सर्व करेंगे ना तो बहुत ही amazing लगेगा। लास्ट में टॉप से आप मैंगो के पीसेस से इसे गार्निश कर सकते हैं। इस तरह से थोड़े से मैंगो के पीसेस मिड में डाल दीजिए और साथ ही में यहाँ पर हम फटाफट से डॉटेड के रूप में इस तरह से क्रीम को सर्व कर देंगे और सब तरफ से फैला देंगे। फटाफट से ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर कीजिए और फटाफट से टेस्ट करके एंजॉय कीजिए। तो मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। See you soon with new recipes and bye.